हेलो गाइस विलकम है आप सभी का एक और नए विलोग में मैं हूँ रामेश्वरबारिक आप देख रे रामेश्वरबारिक व्लोग्स और आज हम जाने वाले हैं सिटी सेंटर वण एक 9 इंच का रोल खाने के लिए और मैं जाते वे भी आपको रास्ता दिखाऊंगा और वहाँ पे जाके हम लोग सब मिलके 9 इंच का रोल खाएंगे मैं लाइफ खाऊंगा आप वर्चुएली खाना ठीक है हाँ तो गाइस अभी हम लोग आ चुके हैं सॉड लेक्षी डिसेंटर वन के बाहर अभी जा रहे होई रेश्टरांट में जाएंप हम लोग 9 इंच का रोल खाने वाले उस रेश्टरांट का नाम है जवर अफगानी ठीक है अगर आपको प्रोनाउंस्येशन समझ में नहीं आ रहा फिर भी मैं राइटिंग्स में दे दूंग आप देख लीजेगा स्क्रीन आपको दिखाता हूं क्या है कैसा है क्यों है तो हम लोगों दुकान से यह नौइंच का कुछ रोल है रोल ले चुक है इसका नाम है आपका पापा जबर चिकन रोल इसका प्राइस आपका पढ़ रहा है कुछ 230 के राउंड और यह चिकन है बस और चिकन सिक कव आपका अग 20 के राउंड पढ़ेगा और अनलखी ली हम लोग वहां पे वीडियो शूट करने वाले थे वह रेस्वांट में पर अलाउं नहीं किये कि वहां पर शूट मत करो तो हम लोग को दुत्र जगा आना पड़ा है रोल लेके क्योंकि हम लोगों को रिव्यू देना ही आप लोग का रोल है और इसका स्टफिंग भी आप देखी पारे होंगे स्टफिंग बहुत ही यादा है और यह मैं अकेले कैसे खाऊंगा मुझा पता नहीं पर फिर भी ट्राई करते हैं और एक मेरा फूट चलेंज भी हो जाएगा कि 9 इंज का रोल में अकेले खा पाता हूं या नही नहीं चांस मैं यह 9 इंज का पूरा रोल अखेले खा लिया तो कसम से बोला हूं मैं दूसरा और एक खाने वाला हूं और सही में खाऊंगा मैं और वैसे मैं इसका क्या-क्या इंक्रिटेंस आपको बता दे रहा हूं इसमें आपका 200-300 ग्राम का चिकन अंदर है चार लेयर चीज है चीज तो ऐसे ही चीकन के साथ इतना मस्त कॉंबिनेशन है क्या ही बोलू फुरे हेवेनली कॉंबिनेशन है चीकन और चीज और उपर से तीन अंडे अंदर मेरा लाइफ के पहला रोल नव इंज का जो मैं खा रहा हूं और जिसमें इतना साथ चिकन और चीज और अंड़ आज तक मैं अगर डबल एग रोल भी खाता था तो उसमें दो ही अंड़ रहता था पर इसमें तीन अंड़े है और उपर से इसका जो पराठे का जो वो कि आप देखी बारे होंगे तोड़ने पर समझी आ रहा है और बहुत ही ज्यादा क्रिस्पी है तो बिना कोई देरी के इसको खाना स्टार्ट करते हैं और आपको दिखाते हैं और अगर मैं इसको पूरा खा लेता हूं इसका टाइमलेस में रेकॉर्ड करने वाला हूं आप द वीडियो में और कैमरा में आपको समझ में नहीं आ रहा है कि यह कितना बड़ा रोल है तो आप देखी सकते कि यह मेरे पूरा हाथ का लेंग का रोल है यह देख सकते हैं मतलब मेरे रिष्ट के भी पर आ रहा है मतलब इतना सा इसका रोल है यह पूरा और यह पूरा मैं अक yeah, you know I see that I will get it cuz I'm really focused man, I make it with the weapon I just follow my path, I just follow my passion to me? This is what's precious yeah, in my soul man I can feel it so, every single first man I just gotta go and kill it man I gotta be the kid, I... could be the guy taking you wild, or could be the villain but that is okay, lately I'm painting my path on my way yeah, I got no time that I can waste so, I been sitting in the space yeah, making less than pretty damn and you know that I go insane yeah, I hit you with the bullet to the brain Let us stop work if we go and we go and it's young I don't know what I'm gonna do you don't know what is next and I'm loving the fact truly it's making me I don't know what I'm gonna do I'm gonna do it now I'm gonna do it now I'm gonna do it now तोड़ो मेरा लंग्स भरके हर्ड भरके मेरा गल्ला बर चुका है फिर भी अभी भी कम से कम 20 परसंड तो रोल वाकी है यह काम करेंगे मैं इसको पैक कर वाके गल्ले जाओंगा क्योंकि अभी अभी इसको खाना मेरे ने इंपॉसिबल है कि मेरे से नहीं होने वाला भाया अकेले हम यह इतना बड़ा रोल नहीं खापाएंगे मुझे लागा था नौइंज का सिर्फ साइज होगा अंदर का मटेरियल थोड़ा कम रहेगा क्योंकि अक्सर लोग ऐसा करते हैं पर यह रेश्टरॉंट जो जबर अफगानी अंदर जितना चीज दिया उससे ज्यादा चीकन दिया और अंडा तो भरबर के दिया मतलब यह जो बोलु मैं मतलब मैं इतना ही खा गया मेरे लिए बहुत बड़ी बात है कि कि और चीज अच्छा ज्यादा नहीं लगता तो यह उसको थोड़ा ज्यादा सॉल्टी लग सकता है क्योंकि चीज ऐसा ही सॉल्टी रहता है पर फिर भी वो लोग इसमें मसाला निम्बू सब डाल के उसको बवर अब कर देते है और फूड रिव्यू इसका मैं इसको 10 out of 10 रेट करूंगा पर फिर भी में 10 out of 10 रेट नहीं करूंगा क्योंकि इसमें 10 out of 9 रेट करूंगा क्योंकि इसमें भले चीज बहुत है चिकन बहुत है नहीं होता है नाइन आउट ओफ टेन होता है देते जस्लाइक कैप्सिकम या या कुछ और हो गया तो और भी अच्छा लगता और ध्यान से अगर किसी को मिर्ची से कुछ भी प्रॉब्लेम है किसी को इतना तीखा पसंद नहीं है तो प्लीज उन लोग को पहले ही बोले कि मिर्ची जादा मठ डाली या तो मिर्ची एक साइस का और एक मिर्ची आपके अंदर चला गया ना आपका मिर्ची निकल जाएगा यह का समझा मैं बोल सकता हूं तो चलिए अब इसके लिए यहां तक समाप्त करते हैं अब आगे का वीडियो आगे देखते हैं इसको मैं पैक करवाता हूं जल्दी से हां तो गैज अभी वो रोल जो बचा हुआ था वो मैं पैक करवा लिया हूं और अभी वह हम में घर जाके खाऊंगा अगर हो सका तो अभी जश्ट घर जाके ही मैं खा लूंगा नहीं तो मैं उसको रखूंगा बाद में खाने के लिए क्योंकि यार इतना बड़ा रोल इसका डिनर और लंच दोनों एक साथ हो जाएगा कसम से बोलना हूं डिनर लंच एक साथ हो जाएगा अरे नौ इंच का रोल मजाग थोड़ी है पर फिर भी मैं जितना हो सब्सक्राइब किया हूं खाने के लिए और यह रहे मेरे कैमेरा मैन इनका नाम है उमंग और देखा हो जाते हैं यह थोड़े मेरे से ऐज में पड़े हैं तो मेरे भाई हो और एक बात यह हो गया कि यह वेजीटेरियन है यह डिसधिवांटे Prose हो गिया कि यह वेजीटेरियन हैम tomar यह तो यह वोड जेर नहीं कर पाएं नहीं तो वह रfilled आभी आपके लिए thou सब्सक्राइब मेरे बैग में पड़ा हुआ है तो अभी में जा रहा है अपना घर तो यहां से अटो पकड़ना मुझे और अभी घर जाते हैं यह जो स्टाइच्व आप तीछे देख रहा है यह वाला मुझे अच्छा लग गया यह स्टाइच्य तो मैं सोचा आप लोग को दिखा दूं तो देखी पारे होंगे आप रूपिये एक बार आप देखी पारे होंगे कितना सारा फ्लावर्स है और यह असल में विवेकानंद का स्टाइच्व है स्वामी विवेकानंद का और इस पर बहुत ही ज्यादा फ्लावर्स है और मस लग रहा यार कितने सारे फ्लावर्स है तो मैं अभी पहुंच चुगा हूँ मेरे रूम पे और डेश्वेस चेंज कर लिया हूँ फ्रेश हो गया हूँ और आज का व्लॉग बस यहीं तक था और कुछ थाने आपको दिखाने को इसलिए मैं दिखाने ही पाया आपको कुछ ज्यादा इंटरस्टिंग थाने आपको दिखाने को तो आज के लिए ये व्लॉग यहीं समाप्त करते हैं फिर मिलेंगा आपको एक और नए व्लॉग में एक और नए इंट्रेस्ट के साथ, एक और नए चीज के साथ, और भी fun way में और भी मज़ा करेंगे, तब-तब के लिए, Bye, Have a good day, Good night, और गाइस वीडियो अच्छी लगी हो, तो लाइक करो, चैनल पे नहीं होता है, सब्सक्राइब करो, कमेंट करो, कौन सा पार्ट आपको वीडियो का अच्छा लगा, और भी अगर कोई नया यूनिक जगा है, जहाँ पे कोई यूनिक सा फूड मिलता है, या कोई और भी अच्छा फूड मिलता है, जिसका मैं रिव्यू कर सकता हूँ, तो जरूर कमेंट में मुझे बताओ, कि कहां है वो जगा मैं जरूर उसको पर एक वीडियो बनाऊंगा, जरूर उहाँ पे जाके एक व्लॉग शूट करूंगा, और उसका फूड रिव्यू जरूर दूँगा आप लोगों को, अच्छी लगए तो ज्यादा से ज्यादा शेयर करो, मतलब जितना शेयर कर सकते हो करो, भाड़ दो शेयर करकर अपना फोन,